मैं पढ़ने में बिल्कुल 0 था पढ़ने का रिकोर्ड बताऊं तो मेरे 8th कलास में 51 परसंटेज है 10th कलास में मेरे परसंटेज है 57 12th कलास में मेरे परसंटेज है 58 साथ ही मैं बीए फेस्टियर में सब्लिमेंटरी आ गई थी हिंदी के अंदर मेरे सब्लिमेंटरी थी सब्लिमेंटरी तो थी उसके साथ वह अन्यवारे सब्जेक्ट में मैं फेल था तीन अन्यवारे सब्जेक्ट होते हैं ते उसमें अब मेरे को पता नहीं कितने अन्यवारे सब्जेक्ट चलते हैं में लेकिन उसमें तीन अन्यवारे सब्जेक्ट थे उन में से मैं दो अन्यवारे सब्जेक्ट में फेलता इस दर्शन से जुड़ा फिर मानों की मेरे सारी सारे रिक आर्थिक सारे ही परिवर्ता नाने स्टार्ट हो गए थर्ड ग्रेड का एक्जाम दिया मेरा थर्ड ग्रेड में सेलेक्शन हो गए फेस्ट ग्रेड का एक्जाम दिया और फेस्ट ग्रेड का एक्जाम दिया उस दिन मेरे 100% हो गया कि अपना सेलेक्शन हो जाएगा इसका मतलब अपना सेलेक्शन हो रहा है गुर्देव अपने साथ है फिर मैं असिस्टेंट प्रोपेसर की तियारी की असिस्टेंट प्रोपेसर के अंदर मेरी राजस्तान के अंदर चोती रेंग और return में मैं all Rajasthan top पर हूँ percentage आपको बता दिये मेरे कितने हैं All Rajasthan मेरी geography में assistant professor में 4 ती रेंगे और return में मैं पूरे राजस्तान का top पर हूँ फिर आगे चमतकार देखिए गुर्देव का मैंने गुर्देव के program में भी कह दिया था कि मेरा 20 दिन बाद में result आएगा और मेरा assistant professor में selection भी हो जाएगा 20 दिन पहले की गोष्णा थी गुरूप भाई उस प्रोग्राम में थे उसमें मैंने पहले ही कह दिया था कि मेरा 20 दिन बाद में गुर्देव की करपा से असिस्टेंट प्रोफेसर में selection हो जाएगा और 20 दिन बाद में result आया और मैं असिस्टेंट प्रोफेसर लग जाया और अभी मैं assistant professor चूरू जिले में बिदास सर कोलेज में लगावा हूँ यह है कि मेरा कोई भी काम बिने रिस्वत मैं जहां पर भी जाता हूँ या बिने किसी की सीपारिस के हो जाता है यह में बड़ी मेरे साथ गुर्देव का कितना सन्य है मैं यह मान सकता हूँ कि बिने कोई भी रिस्वत बिने किसी को की सीपारिस मेरा काम हो जाता है अपनेulleंड के साथ साथ अपनेको महनत भी करनी होते हैं। और वो महनत करने की सक्ति भी अपने को गुरदेवी देते हैं। अब आपनवानों पूरे दिन पढ़ाई करते हैं। शयाम को सुबह ध्धान कर लिया, तो अपने ठषा नहीं आएगे। पूरे दिन की धकान वो 15 मिनट ध्यान का समय कर के बाद में अपने अपने धकान खतम हो जाती है इसलिए गुर्देव के दर्शन से जोड़ने के पश्यात मेरे जिवन में बहुत ज्यादा चमतकार हुए बहुत ज्यादा परिवर्तन हुए और मेरे गाउं की एक गठना और ह सह पाठी मेरी गाउं की बहीन कम ला वो 10th klas में फेल हो गई थी मेरे साथ ही मैं 10th klas पास परसेंटेज मेरे कम थे लेगिन मैं तो पास हो गई और वो ग 10th को ने दो अए दो साल ऍते हैं दो दो साल पसू चराने के पस्याद उसके पता नहीं क्या दिमाग में आई होगी प्राइवेट वापत दस्विगा फारम लगा दिया और 22-23 परसंटेज से 10 पास कर लिया उसके पास उसने ट्वर्थ की ग्रेजेशन कर लिया बीड कर लिया बीड करने के पस्याद वो भी इसी को परसंटेज किसी के भी फ्रस्ट यूजन नहीं है टेंथ के अंदर किसी के मेरी बाबी के 49 परसंटेज है वो आज इसकुल लेक्चरर है मेरी सिस्टर है बड़ी वो 2008 में पड़ाई जोड़ दी थी 2015 में हम लगने के बाद में गुर्देव के दर्शन जोड़ने के बाद में वो वापस अस्ट इसकुल की टीचर की तियारी करना प्रारम किया और 2006 की सेकिंड ग्रेड बर्ति में उसका सेलेक्शन हो गया चोटी सिस्टर है वो पुलिस में लगी फिर सेकिंड ग्रेड लगी इसकुल लेक्चर लगी अभी वाइट्पिनिंग सीबर है जै गुर्देव जुड़ने के बाद में गुर्देव के दर्शन से जुड़ने के बाद में मेरे जीवन में चमतकारिक परिवर्तन आये थे और वो चमतकारिक परिवर्तन एक नहीं कई सारे चमतकारिक परिवर्तन मेरे जीवन में आये थे अब मैं 2013 में गुर्देव के दर्शन से जुड़ा था और वो इस पैनोरमा संस्तान के मद्धिम से जुड़ा था यहाँ पर मेरी चोटी सिस्टर सेकंड ग्रेड की तियारी करते थे वो जुड़ी और उसके बाद में एक मेरा दोस्ता मोहन वो भी यहाँ पर सेकंड ग्रेड की तियारी करते थे वो भी इसको लिक्चरर है एकोनोमिक्स है वो जुड़े हम तीनों ही बिलकुल नास्तिक थे भगवान को मानने वाले ही नहीं थे कि भगवान कुछ भी नहीं होता है अब वो दोनों यहाँ आए उन्होंने जुड़े तब मैंने यह सोच लिया कि यह दोनों जुड़े हैं इसका मतलब यहाँ पे कुछ चीज में सकती है तो उनके कारण में जुड़ा मैं पढ़ने में बिलकुल 0 था पढ़ने का record बताऊं तो मेरे 8th class में 51% है 10th class में मेरे percentage है 57 12th class में मेरे percentage है 58 graduation में मेरे percentage है 51.33 साथ ही मैं BFS year में sublimentary आगी थी मेरे हिंदी के इंदर हिंदी साहिते के अंदर मेरे sublimentary थी sublimentary तो थी उसके साथ दो अनिवारे subject में मैं फेल था तीन अनिवारे subject होते हैं ते उसमें अब मेरे को पता नहीं कितने अनिवारे subject चलते हैं MDS में लेकिन उसमें तीन अनिवारे सब्जेक्ट थे उन में से मैं दो अनिवारे सब्जेक्ट में फेलता इसके बस्यात मेरी ग्रेजर सन हो गई बीएड कर ली पुलिस में लग गया पहले सी आरपेप कॉंस्टेबल लगा फिर पुलिस कॉंस्टेबल लग गया पुलिस कॉंस्टेबल लगते लगते म पीजी भी मेरी जोगराभी मैंसे हो रही है कि मैं विका ने ट्रेनिंग करता था पुलिस की और मेरा पीजी एक्जाम का सेंटर राजमेर था मैं छुट्टी ट्रेनिंग में पुलिस में कितनी तियारी कर पाते हैं अपने को बता है मैं वहाँ से साम को छुटी लेता, पूरी रात बस में चलता, सुबह पेपर देता, उस समय मेरे को पता चलता कि आज आर्थिक भुगोल का पेपर है या बोतिक भुगोल का पेपर है उसके बाद में मेरी PG हो गई, इस दर्शन से जुड़ा, फिर मानों कि मेरे सारे रीक आर्थिक सारे परिवर्ता नाने स्टार्ट हो गए थर्ड ग्रेड का एक्जाम दिया, मेरा थर्ड ग्रेड में सेलेक्शन हो गया first grade का exam दिया और first grade का exam दिया उस दिन मेरे 100% हो गया गिती अपना selection हो जाएगा इसका मतलब अपना selection हो रहा गुर्देव अपने साथ है फीर मैं assistant professor की तियारी की assistant professor के अंदर मेरी राजस्तान के अंदर चोती रेंग और return में मैं all राजस्तान टोपर हूँ परसंटेज आपको बता दिये मेरे कितने हैं ओल राजस्तान मेरी जोग्रापी में असिस्टन प्रोपेसर में चोती रहेंगे और रिटन में मैं पूरे राजस्तान का टोपर हूँ फिर आगे चमतकार देखिए गुर्देव का मेरी इस्कूल लेक्चरर की सेवा साथ महिने साथ वर्स साथ महिने कंपलीट होगी अब मेरे से बाद में असिस्टन प्रोपेसर में जिस सब्जेक्ट का रिजल्ट आया था उनको पोस्टिंग दे दी गई तो मैं यह सोच रहा था कि अपना रिजल्ट है पहले आया था अपनी पोस्टिंग पीछे क्यों हो तो मैंने सोचा कुछ तो गुर्देव अच्छा कर रहे हैं और अच्छा वो कर रहे थे कि मेरा असिस्टेंट प्रोपेसर से की जोइनिंग से पहले वाइस प्रिंसिपल में मेरा परमोशन हो गया था जिस दिन मेरी असिस्टेंट प्रोपेसर की जोइनिंग के आदेश आये और 20 दिन जोइनिंग का समय दिया गया था जैसे ही जैसे आज की तारीक में 26 फरवरी को असिस्टेंट प्रोपेसर की जोइनिंग के आदेश आए 27 फरवरी को रात को आदेश आगए कि आप वाइस प्रिंसिपल में आपका पर्मोशन हो गया 28 फरवरी को मैंने वाइस प्रिंसिपल जोइनिंग कर लिया अब अब ए मेरे मेरे को परथी महाँ पढ़ती मां 7000 रुपे ज्यादा मिलेंगे दो साल तक और मेरे से बाद में रिजल्ट है था उनका लेकिन उनकी जोइनिंग मेरे से पहले मिल गई तो उनका जो मेरी बढ़ती किये थे उनका वाइस प्रिंशिपल में पर्मोशन नहीं वहाँ पहले जोइन कर ली उनका पेमेंट आज की तारीक मेरे से 7000 रुपे कम है और मेरा 7000 रुपे ज्यादा है अब किसी ने मानो की वो जोइनिंग नहीं किये तो एक्स्टेंशन लेना पड़ता है अपने को तो एक्स्टेंशन लेने के लिए भी उनको आयुकता ले जाना पड़ा कहीं नेताओं से हा पड़ी मेरे साथ गुरुदेव का कितना सन्य है मैं यह मान सकता हूं कि बिने कोई भी रिष्वत बिनना किसी को किसी परस मेरा काम हो जाता है कि अब अपन मानों की तियारी कर रहे हो आप दर्शन जो के साथ अपने को मेनद भी करनी होती है और वो मेनद करने की सकती भी अपने को गुर्देव देते हैं अपने मानों पूरे दिन पढ़ाई करते हैं स्याम को सुबह ध्यान कर लिया तो अपने थकान नहीं आएगी पूरे दिन की थकान वो पंदरा मिनट ध्यान का समय के बाद में अपने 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 धकान खतम हो जाती है इसलिए गुर्देव के दर्शन से जुड़ने के पश्यात मेरे जिवन में बहुत ज्यादा चमतकार हुए बहुत ज्यादा परिवर्तन हुए और असिस्टेंट प्रोपेसर का जब साक्सातकार था और मैं आरपीसी में साक्सातका कार देने गया था उस दो दिनों में मेरी बहुत ज़्यादा तब्वेत खराब थी अब मैं जैसे ही असिस्टेंट प्रोपेसर का इंट्रू देने के लिए रूम के अंदर इंटर वा तो मेरे को ये लगा कि 25-30 मिनट जितना ही भी वह मेरा इंट्रू चला था उस समय मेरे क को कोई भीमारी है यह नहीं भी और मानों कि उस रूम से बाहर आने के बश्याद वही वापस जो भी तकलीब थी लेकिन जो आदा गंटा था वह मैं जितना स्वस्त समझता हूं उससे ज्यादा स्वस्ता हो से और दो दिन से में बहुत ज्यादा प्रेसान था और मेरे को ये मैंने गुर्देव के प्रोग्राम में भी कह दिया था कि मेरा 20 दिन बाद में रिजल्ट आएगा और मेरा असिस्टेंट प्रोपेसर में सेलेक्शन भी हो जाईगा बीस दिन पहले की गोस्ट ना थी ये गृूप वह अगरू भाई उस प्रोग्राम में थे उसमें मैं पहल प्रोपेल सर चूरु जिले में बिदास सर कोलेज में लगावा हूं तो छे गोवर्मेंट जोब मैं लग चुका हूं पढ़ाई के अंदर मैं उससे कमजोर जिसके बीए फेस्टियर में सब्लिमेंटरी आ जाए दो सब्जेक्ट अनिवारे में भी फेल हो जाए तो आप इस्त के अपने को कई फूज या पुलिस में जोब मिल जाए तो अपना गुजरा चल जाएगा और मैं आज असिस्टेंट प्रोपेसर हूं यह मैंने कभी नहीं सोचा था है यही सोच रहा था गि मेरा कहीं कैसे जैसे ओके मैं कई फोज या पुलिस में लग जाएगा हूं और व समन्सर ने उनको इन बार बताया तो उनके इस दर्सन से जुड़े वो दर्सन से जुड़े उसके बाद में मैं जुड़ा और उसके बाद में मेरा पूरा परिवार जुड़ गया और मेरे गाउं की एक गटना और है मेरे से पार्थी मेरी गाउं की बहीन कमला वो टेंथ क्ला को गरवाणों ने दो साल गाउं में पशू चरवाए थे उसको पड़ाई चुढवा दी दो साल तक पशू चरवाए थे दो साल पशू चराने के पश्याद उसके पता नहीं क्या दिमाग में आई होगी प्राइवेट वापत दस्वीगा फारम लगा दिया और वह 25-23 से जुड़ी और आज वो सेकिंड ग्रेड है हिंदी से और मेरा पुरा परिवार गौर्वर्मेंट जोब में है और सब के परसंटेज किसी के भी फच्ट डिउजन नहीं है तेंट के अंदर किसी के मेरी बाबी के 49 परसंटेज है वो आज इसकुल लेक्षर है मेरी सिस्टर ह है बड़ी वह 2008 में पड़ाई सोड़ी थी 2015 में हम लगने के बाद में गुर्देव के दर्शन जुड़ने के बाद में वह वापस अस्ट इसकुल की टीचर की तियारी करना प्रारम किया और 2016 की सेकिंड ग्रेड भरती में उसका सेलेक्शन हो गया चोटी सिस्टर है वो पुलिस में लगी फिर सेकिंड ग्रेड लगी इसकुल लगी अभी वाइस प्रिंशिपर है भाईया है वो भी लेब असिस्टेंट है तो सारा परिवार गुर्देव से जुड़ने के परस्याद ग कि मेरे बिटिया हुई है उसकी मिठाइक लाने के लिए भी मैं आया हूँ आपको तो असिस्टेंट प्रोपेसर बने की मिठाइक लाने भी आया हूँ और पहले मेरे मेरे एक बेटा है और अब बेटिया होगी तो उसकी खुशी के अंदर मैं मिठाइक लाने के लिए आया ह कर दो कर दो तो कर दो